नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का ankit Inspires India की बातें बाजार की में। मैं हूं ankit avasthi, आप हैं मेरे साथ में आज एक ऐसे सेशन पे चर्चा करने के लिए। असल में क्या था कि कल हमने आपके साथ जो सेशन किया था उसके अंदर एक वेबसाइट ओपन कर ली थी, उसका इंपैक्ट थोड़ा नेगेटिव रहा, कॉपीराइट वगैरह का कुछ क्लेम हो गया था, तो इस चक्कर में हमने आज इस सेशन को वापस रिट्रीव किया है। लेकिन इस बार खास ख्याल क्या रखा है कि कल के सेशन में हमने पी अपॉन ई रेशो और फिर जो बाकी और चीजें थी टेक्निकल टर्म्स उनको उसी सेशन में डिस्कस कर दिया था, तो थोड़ा सेशन भी लंबा हो गया था। तो हमने अभी थोड़ा सा पैटर्न चेंज करते हुए टाइप्स ऑफ जो ट्रेडिंग है वो तो आज ही आपसे इसी सेशन में डिस्कस कर लेंगे, और टाइप्स ऑफ ट्रेडिंग के साथ साथ जो कीवर्ड्स हैं उनको आने वाले कल के सेशन में कर देंगे। तो आप सबसे गुजारिश है कि यदि आप में से कोई भी साथी ऐसा है जो फर्स्ट टाइम इस चीज में यूज कर रहा है या पहली बार इसे देख रहा है, तो उससे गुजारिश है कि अगर वो चाहे तो प्रॉपर तरीके से अपने लिए या तो राइट पैड बना सकता है, नोट पैड बना सकता है, वो बना ले, और नहीं बना सकता है तो इसको बाद में सुनता रहे। ठीक है, चलिए जल्दी से शुरू कर देते हैं। तो आपको मैंने अभी तक बताया ट्रेडिंग क्या है। ट्रेडिंग बिल्कुल वैसे ही है जैसे आप किसी भी मार्केट में जाएं, कोई सामान परचेज कर लें और आपको लगता है कि ये मुनाफे में बेचा जा सकता है तो आप उसे वापस बेच दें। व्यापार का सीधा सा अर्थ यह है कि आप वस्तु खरीदते हैं, वस्तु बेचते हैं, और खरीद फरोख्त की इस प्रक्रिया को ही आप व्यापार के नाम से जानते हैं, जिसमें मुनाफा हानि सब चीजें जुड़ी होती हैं। समटाइम्स ऐसा भी होता है कि आपने जो वस्तु खरीदी वो उस वस्तु के दाम पर नहीं बेच पाए तो आपको घाटा हो गया। लेकिन शेयर मार्केट के अंदर आप सीधा वस्तु नहीं खरीदते हैं, अपितु उसका representation as a share purchase करते हैं। आप उस शेयर को खरीदते हैं अपने अनुभव के आधार पर। अगर आपको लगता है कि ये इस भाव में बिक सकता है तो आप उसे बेच देते हैं, और अगर आपको लगता है कि नहीं ये नीचे टूटेगा, आपको घाटा हो सकता है, तो आप घाटे में भी बेचते हैं। यानी कि मुनाफा और घाटा दोनों आपकी प्रिडिक्शन पर होता है। तो सिंपल सी बात यह है कि यदि आपको प्रिडिक्शन लेना है, देखिए एक चीज यहां पर बहुत अच्छे से ध्यान रखने की है, प्रिडिक्शन किसी भी प्रकार का हो सकता है। जैसे गांव के अंदर बैठे हुए बाबा लोग जो होते हैं वो हवा को चलते हुए देख के बता देते हैं कि हाँ भाई आज बारिश की संभावना है। आसमान को देख के बता देते हैं कि ये चांद के चारों तरफ जो इस समय का आभामंडल सा बन रहा है, इसे देखकर लगता है कि अगले सात दिन में बारिश हो सकती है। That means ये है कि हर प्रकार के अनुभव हैं व्यक्ति के। कुछ लोग क्रिकेट को देख करके अंदाजा लगा देते हैं, पिच रिपोर्ट को देखकर अंदाजा लगा देते हैं कि बैटिंग अच्छी रहेगी या बॉलिंग अच्छी रहेगी। मेरा कहने का अर्थ यह है आपकी जिस भी फील्ड में एक्सपर्टाइज हो आप उसका उपयोग कर सकते हैं। मार्केट के अंदर भी कुछ ऐसा ही है। अगर आपको लगता है कि शेयर का भाव, इस कंपनी का भाव बढ़ सकता है तो आप उस शेयर को परचेज कर लेते हैं। आपको लगता है कि इस कारण से इस कंपनी का भाव गिर सकता है, आप उस शेयर को बेच देते हैं। तो शेयर खरीदने और बेचने की जो जगह है उसको आप शेयर मार्केट कहते हैं, और खरीदने का जो इंस्ट्रूमेंट है उसे आप DEMAT Account कहते हैं, जिसके माध्यम से आप खरीद फरोख्त करते हैं। उसका लिंक मैंने आपको कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जीरो पैसे के साथ, यानी बिना कोई पैसा दिए भी आप उसे खोल सकते हैं। पूरी प्रक्रिया पंद्रह से बीस मिनट की है, जिसमें आपको वहां से टेलीफोनिक कंफर्मेशन भी करवाया जाता है। ठीक है, अब मैं आपको इसके अंदर आज के सेशन में बताने वाला हूं, कल हमने जिक्र किया था कुल पांच प्रकार की ट्रेडिंग का। हालांकि ट्रेडिंग के अगर और भी टाइप्स होंगे तो वो भी हम आपके साथ साझा करेंगे, लेकिन इनमें से अब मैं आपको समय के आधार पर चीजें बताने का प्रयास कर रहा हूं। एक बार के लिए विचार करिए, थोड़ा सा हम इस तरह से सोचें कि आपको कल परसों अगर मैं ये कहूं या फिर आने वाले समय के लिए मैं ये कहूं कि यार आज सुबह मंडी जाओ और मतलब आप अपने दिमाग में बिठा लो, कल परसों का मतलब दो दिन बाद के लिए मैं आपको कोई काम कह रहा हूं कि आज आप मंडी जाओ और वहां पर मंडी जा करके कोई भी सामान खरीद लो। मैंने आपसे कहा था ना पूरा शेयर मार्केट सब्जी मंडी से सिखाऊंगा, पूरी सब्जी मंडी लगने वाली है यहाँ पे। तो हो ये रहा है कि आप मार्केट गए, वहां से आपने एक बोरी कोई भी वस्तु खरीद ली, एक बोरी मतलब मंडी जाकर सब्जी मंडी जाकर के आपने आलू खरीद लिए या फिर बैंगन खरीद लिए, एक बोरी का कोई भी सामान खरीद लिया। आपने खरीदा, आपने इधर से तो खरीदा है, किसान जो बेचने आया था उससे लिया है, और खरीद के आप मतलब करवट बदल ही रहे थे, पीछे एक भाई साहब और खड़े थे, उनने आपसे पूछा भाई साहब एक बात बताओ कितने का लिया आपने? बोले इसको छोड़, आप बताओ कितने में लेना चाहते हो? बोले भाई साहब मैंने तो ये बोरी जो है ना ये पांच हजार रुपए में छुड़ाई है, ठीक है, उदाहरण के लिए। तो बोले ठीक है भाई साहब पचपन सौ ले लो और मुझे दे दो क्योंकि मेरे को ज्यादा जरूरत है। ध्यान से समझना क्या किया आपने, आपने यहां से लिया, आपने पलटा ही मारा था, बाहर खड़े हुए एक व्यक्ति ने आपसे तुरंत पूछ लिया भाई साहब कितने का लिया? बोले पांच हजार का। बोले भाई साहब पचपन सौ ले लो और मुझे दे दो। क्या ऐसा होता है क्या कभी? बिल्कुल होता है। कभी कई बार ऐसा होता है आप मूवी देखने जाते हैं, आपको मूवी टिकट्स नहीं मिल रहे होते क्योंकि लाइन में लगे हुए लोगों को टिकट्स मिल चुके होते हैं। आप अचानक वहां पर थोड़ा रिग्रेट फील करने लगते हैं, काश यार हम भी देख पाते। इतनी देर में एक भाई साहब पलट के आए और आपसे ये कहें अरे भाई साहब क्यों परेशान हो रहे हो, मेरा टिकट ले लो, मैं अगला शो चला जाऊंगा, मैं कोई और काम कर आऊंगा। आप पूछेंगे यार भाई साहब क्या मतलब कितने रुपए में? बोले भाई साहब दो पांच रुपए एक्स्ट्रा दे दो। आपने दिया और निकल गए। ये जो ट्रेडिंग का टाइप मैंने अभी आपसे डिस्कस किया ना, ये क्या था? आपने सेकंड्स के अंदर व्यापार कर लिया, सेकंड्स में मुनाफा कमा लिया, और सेकंड्स में इस मुनाफे को या घंटे के हिसाब से करने वाले इस मुनाफे को जो आपने कुछ मतलब चंद मिनटों में, जो चंद घंटों में जो व्यापार कर लिया, इसे व्यापार की भाषा में स्कल्पर कहते हैं। ठीक है, यानी कि ये इंट्राडे ट्रेडिंग का एक ऐसा टाइप है जिसमें आप क्या करते हैं, स्कैल्पिंग करते हैं, माइक्रो ट्रेडिंग करते हैं। मैं टाइप ऑफ ट्रेडिंग के अंदर आपको घड़ी का उपयोग करके चीजें बता रहा हूं। आप इधर की तरफ देखें, मैंने आपके सामने एक चित्र लगाया है। आपने एक शेयर खरीदा, उसको कुछ ही मिनटों में आपने वापस बेच दिया शेयर मार्केट में और उससे मुनाफा कमा लिया। इस प्रक्रिया को आप स्कल्पर कहते हैं, यानी मार्केट के अंदर इस प्रक्रिया को स्कल्पिंग ट्रेडिंग के नाम से जानते हैं। उम्मीद है कि आप इस टर्म को अपने दिमाग में बिठा पाएंगे। अब चलते हैं हम थोड़ा सा आगे की तरफ। अब आपने क्या किया, मंडी को दिमाग में रखिए, पैरेलली शेयर मार्केट साथ साथ चलने दीजिए। दूसरा तरीका हमने क्या किया, हमने सामान खरीदा। सामान खरीदा कैसे खरीदा साहब? मैंने उस किसान से पांच हजार रुपए का बोरा खरीदा और बोरा खरीद करके मैं दिन भर के लिए इंतजार में बैठ गया। क्या कि भाई ये मंडी जो है ना वो शाम को साढ़े चार बजे या चार बजे बंद हो जाएगी। बोले ठीक है, तो बोले साढ़े तीन से पहले पहले माल बेच के निकलूंगा। बोले साढ़े तीन से पहले माल बेच के निकलोगे, ठीक है। अब मैं इंतजार में बैठा हूं कि कोई ग्राहक आए। एक तो क्या हुआ, पचपन सौ रुपए देकर के तुरंत लेने वाला ग्राहक था, मैंने उसको नहीं दिया। मैंने कहा ना भाई ना, जब तेरे को इतनी अर्जेंसी में पांच सौ रुपए देने की सूझ रही है तो मेरा मन कर रहा है कि मैं थोड़ी देर और रुक जाता, तो संभव है कि कोई छह हजार देने वाला भी आता, कोई सात हजार देने वाला भी आता। क्या पता कि शाम तक मार्केट में ये न्यूज आ जाए कि अब आलू का ये आखिरी बोरा था, कल मिलेगा ही नहीं। भाई कुछ भी संभव है ना, मार्केट है ये, अनप्रिडिक्टेबिलिटी मार्केट की सबसे बड़ी खासियत है। वहां आपके एक्सपीरियंस काम आते हैं, आपके अनुभव काम आते हैं कि हाँ भाई क्या वाकई में ऐसा हो सकता है। तो दूसरा टाइप क्या हुआ, डे ट्रेडिंग का। डे ट्रेडिंग का मतलब क्या टाइप हुआ, इसके अंदर आप कर रहे हैं इंट्राडे ट्रेडिंग। क्या कर रहे हैं आप इसमें साहब? इंट्राडे ट्रेडिंग के अंदर आप क्या कर रहे हैं, आपने उस स्टॉक को जिसको सुबह परचेज किया शाम साढ़े तीन बजे से पहले पहले निकाल दिया, यानी डे टाइम के अंदर अंदर आपने उसको बेच दिया। That is known as intraday trading, type number two. उम्मीद है आपको ये टाइप समझ में आ रहे हो जो मैं आपसे कहना चाह रहा हूं। अब सवाल बनता है कि सर एक बात बताओ, दिन भर में कोई व्यक्ति कैसे बेच सकता है? मैंने कहा क्यों नहीं बेचता, सब्जी मंडी में जो भी सब्जी लेकर के घूमने वाले हॉकर्स होते हैं वो सुबह का खरीदा हुआ सामान शाम को घर बेच के जाते हैं। बोले सर शाम को बेच के जाते हैं, लेकिन जरूरी थोड़ी है महंगे दाम पर बेचें। मैंने कहा ये तो डिमांड पर डिपेंड करता है, कई बार तो उनकी दुकान पहले ही खाली हो जाती है और कई बार शाम को सस्ते दाम पर भी बेच के जाना पड़ता है। इसका मतलब शाम को घाटा भी हो सकता है। यानी कि सब्जी मंडी की तरह यदि कोई फुल टाइम ट्रेडिंग ही कर रहा हो तो इस प्रक्रिया को इंट्राडे ट्रेडिंग कहते हैं। सुबह स्टॉक लिया, शाम को बेच के गल्ले से उठूंगा, that is known as intraday trading. ठीक है, टाइप नंबर टू हो गया। Type number three, swing trading. Swing trading के अंदर क्या हो रहा है साहब? swing trading के अंदर आपने अभी क्या किया, घंटों और मिनटों के हिसाब से किया था तो स्कल्पिंग था, आपने पूरे दिन के हिसाब से किया तो डे ट्रेडिंग था। अब तीसरा टाइप है swing trading. इसका मतलब क्या था, आप में से कुछ लोग ये जानते होंगे कि जैसे ही सीजन चेंज होते हैं कुछ सब्जियों के भाव बदल जाते हैं। मार्केट के अंदर, सब्जी मंडी के अंदर भाव ऊपर नीचे हो जाते हैं। भाई सर्दियां आने वाली हैं तो गर्मी की सब्जियां मिलना बंद हो जाएंगी, गर्मी आने वाली है तो सर्दी की सब्जियां मिलना बंद हो जाएंगी, रिवर्स होता है ना, सब्जियां महंगी भी हो जाएंगी। आपको लग रहा है कि कुछ दिनों बाद मौसम बदलने वाला है। उदाहरण के लिए आपको लगने वाला है कि रिलायंस का अभी क्वार्टरली रिजल्ट आने वाला है जिसमें वो मुनाफा डिक्लेयर करेगा। उदाहरण के लिए मुझे पता है कि रिलायंस इतनी तारीख को अपना क्वार्टरली रिजल्ट शो करता है।
और उस रिजल्ट के अंदर वो मुनाफा साझा करेगा, मतलब मुनाफा दुनिया को दिखाएगा कि मैंने इस क्वार्टर में इतना मुनाफा कमाया। ये आपको कैसे पता? अरे यही तो आपका एक्सपीरियंस है, असल में यही तो अनुभव है, आप इसी अनुभव का लाभ लेंगे। तो आपने क्या किया, आपने इसी अनुभव का लाभ लेते हुए तुरंत अपनी प्रक्रिया में कुछ दिन पहले, पंद्रह दिन पहले आपने या एक हफ्ता पहले आपने रिलायंस के शेयर खरीद लिए। आपको सात दिन बाद पता है कि जैसे ही रिलायंस का प्रॉफिट डिक्लेयर होगा, लोग खुशी खुशी में रिलायंस के शेयर खरीदने आएंगे, रिलायंस के शेयर का भाव बढ़ जाएगा और मैं उस समय अपने शेयर बेच दूंगा। That process is known as swing traders. यानी आप वीकली अगर ट्रेड करने के हिसाब से ट्रेड कर रहे हैं, that is known as swing traders. ठीक है, अब चौथा टाइप समझिए, वो है पोजिशनल ट्रेडर। पोजिशनल ट्रेडर का मतलब क्या हुआ, आपको साल भर से पहले पहले चीजें बेचनी है। मतलब आज आपने आलू खरीदे, आपको पता है कि एक साल बाद संभव है कि साहब मेरा जो आलू का भाव है ये ये तो नहीं रहेगा। आज अगर पांच हजार की बोरी है तो अगर महंगाई भी मैं जोड़ दूं इसमें, तो महंगाई जोड़ने के बाद साल भर के भीतर भीतर ये कुछ तो महंगा होगा। यानी कि अगर आपने कोई पोजीशन ले ली कि मैं आज के बाद में अब इसको बाद में ही देखूंगा, रोज रोज नहीं देखूंगा, मैं आराम से कंपनी का फ्लो चार्ट देखूंगा, प्रोग्रेस देखूंगा, डिसीजंस देखूंगा और समय के साथ में निकालूंगा, लेकिन साल भर के भीतर निकाल दूंगा, that is positional trading. ठीक है, और जो सात आखिरी ट्रेडिंग है that is delivery trading. Delivery trading का मतलब क्या हुआ, मैंने स्टॉक लेके रख लिया अपने बच्चों के हिसाब से कि देखूंगा भाई कभी भी मौका मिलेगा तो मैं इनको जब चाहूंगा तब बेच दूंगा। ये ट्रेडिंग का टाइप हुआ delivery trading. ठीक है, तो उम्मीद है कि आपको समय के हिसाब से ट्रेडिंग के पांच टाइप आसानी से समझ में आ गए होंगे। अब मैं आपको इनकी थोड़ी थ्योरी भी दिखा देता हूं। यही है ट्रेडिंग के अंदर टाइप्स, इनके अंदर जो चीजें होती हैं देखने की कि क्या देखकर डिसीजन लेना चाहिए, वो मैं आपको अगले सेशन के अंदर सिखाऊंगा। सेशन थोड़ा छोटा रहे और चीजें एकदम क्रिस्टल क्लियर होती चले, इसलिए मैं आपको ये सारी चीजें थोड़ा प्रोसेस के साथ लेकर चल रहा हूं। जैसे हुआ इंट्राडे ट्रेडिंग। इंट्राडे ट्रेडिंग के अंदर क्या हुआ, आपने कुछ मिनटों घंटों के लिए स्टॉक को होल्ड करने के काम किए। इसमें ट्रेडर को दिन के बाजार को बंद होने से पहले अपनी पोजीशन को बंद करना होता है, यानी जो माल सुबह लिया है शाम को बेच करके निकलना है, that is intraday trading. ठीक है, इस वाला जो ट्रेडिंग है ना, ये जो इंट्राडे ट्रेडिंग है, इसमें सबसे ज्यादा लोग व्यस्त रहते हैं, जिनको आप अक्सर देखते हैं ना टीवी के ऊपर चले हुए, अप और डाउन देखते हुए, टीवी पर आंखें गड़ाए बैठे हुए जो लोग आपको देखे जाते हैं, they are intraday traders. और उसमें जो सबसे जरूरी चीज है that is अनुभव। अगर आपको एक्सपीरियंस है, आपको पता है कि मार्केट में क्या अच्छा है क्या बुरा है, तब आप इंट्राडे ट्रेडिंग के अंदर एक बेस्ट पार्ट प्ले कर सकते हैं। इंट्राडे ट्रेडिंग किसी भी बिगिनर के लिए नहीं है। यदि आप में से कोई भी व्यक्ति आज मेरे सेशन से मोटिवेट होकर के सोचे कि आज ही अपन जाएंगे, ये खरीदेंगे, शाम को बेच के निकलेंगे, मत करना। एक आध दिन आपका लक काम कर सकता है, लेकिन बाद में बहुत बुरी चोट खाओगे और फंस जाओगे।
पहले आश्वस्त हो जाइए, कंपनियों को समझना शुरू करिए, चीजें किस तरह से काम करती हैं, मार्केट को समझना शुरू करिए, उनकी बैलेंस शीट को देखना शुरू करिए, न्यूज उस तरह की समझना शुरू करिए। अगर अंग्रेजी पढ़ना आता है तो बिजनेस स्टैंडर्ड, इकोनॉमिक्स टाइम्स जैसे अखबारों पर थोड़ी नजर बनाइए, कंपनीज के अंदर चल रही चर्चाएं, परिचर्चाएं, उनको समझना सुनना शुरू करिए, फिर जाकर के कुछ विचार करिए कि हाँ हम स्टॉक मार्केट में उतरेंगे, because it is very much volatile. ठीक है। नंबर दूसरा, कई बार गुड गट फीलिंग आती है ना कि साहब मैं पांच सात साल से शेयर मार्केट में हूं, मुझे पता है कौन सा भाव बढ़ेगा क्या घटेगा। ठीक है, मैं उदाहरण के लिए आपको समझा दूं कि मैंने पचास शेयर मान लीजिए दो हजार रुपए के प्रति शेयर के हिसाब से इंट्राडे ट्रेडिंग में खरीदे, तीन बज के बीस मिनट से पहले पहले मैंने रिलायंस के शेयर को बेच दिया। यदि आपने नहीं भी बेचा तो ये ऑटोमेटिक बिक जाएंगे। अगर आपने इंट्राडे ट्रेडिंग में इनको लिया है, आपका साढ़े तीन बजते ही शेयर बिक जाएगा। ये नहीं है कि अगले दिन के लिए शिफ्ट हो जाएगा, उसी दिन साफ। आपको सोचना है कि मुझे किस समय बेचना है, किस समय घटाना है। सर क्या वाकई में सेकंड्स के हिसाब से भाव बढ़ते घटते हैं क्या? बिल्कुल, तभी तो आप पूरे टाइम न्यूज के अंदर देखते देखें तो पूरी एक पट्टी चलती रहती है जो ऊपर और नीचे का साइन दिखाती रहती है। ठीक है, ये उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। इसमें कुछ टर्मिनोलॉजी है जिनके अंदर ट्रेडिंग के अंदर जिन टर्म्स को देखा जाता है, जैसे मूविंग एवरेज क्या होता है, बॉलिंगर बैंड क्या होता है, मोमेंटम ऑसिलेटर क्या होता है, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स क्या होता है, मूविंग एवरेज कवरेज ड्रिवेनेंस क्या होता है। ये जितने भी टर्म हमने यहां पर लिखे हुए हैं जो ट्रेडिंग के अंदर देखने होते हैं, इन्हें मैं अपने नेक्स्ट सेशन में आपको एक्सप्लेन करूंगा। हमने क्या कोशिश की है, एक दिन लर्निंग होगी, एक दिन मोटिवेशन होगा। मोटिव ट्रेड के अंदर जो लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं या कुछ कहानियां या फिर कोई कंपनी की एनालिसिस, लेट से टाटा की पूरी केस स्टडी हो गई, या फिर मतलब जिस भी कंपनी की एनालिसिस है कि कौन सी कंपनी कहां से कहां पहुंची, उसकी पूरी एनालिसिस एक दिन हम इस तरह से करते हुए काम को आपके लेकर चलेंगे। क्योंकि ऑल टाइम स्टडी भी ठीक नहीं है, क्योंकि उससे मोटिवेशन थोड़ा ब्रेक होता है, है ना। स्कैल्पिंग के अंदर अगर हम बात करते हैं तो इसके अंदर माइक्रो ट्रेडिंग के रूप में इसको जाना जाता है। तो जो मैंने आपसे अभी हाल कहा था, सेकंड्स के हिसाब से, कुछ मिनटों के हिसाब से अगर आप ये जितने भी टर्म है ना, इन सबको हम अच्छे से आपको एक्सप्लेन करेंगे। अगर कोई भी आपने अपने लिए डिसाइड कर लिया कि मैं इतने रुपए में अपना सेल करके निकल जाऊंगा, शुरुआत में डिसाइड कर लिया, वो ऑटोमेटिक हो जाएगा। ठीक है, swing trading मैंने आपको बता दिया, सात दिन के लिए अगर आप कर सकते हैं, एक से लेकर सात दिन तक होती है तो swing trading है। सात दिन के अंदर आपको अपना स्टॉक निकालना ही होगा। एक सप्ताह से एक महीने तक भी आप इसे होल्ड करके रख सकते हैं swing trading के अंदर। positional trading के अंदर आप क्या कर रहे हैं, positional trading के अंदर कुछ सप्ताह से लेकर के महीने तक आप इसे होल्ड करते हैं, और delivery trading के अंदर आप अनलिमिटेड यानी लॉन्ग टर्म के लिए आप उसे इन्वेस्ट करके रखते हैं। यानी कि स्कैल्पर के अंदर कुछ मिनटों घंटों के लिए आप होल्ड करते हैं स्टॉक को, डे ट्रेडिंग के अंदर आप दिन भर के लिए करते हैं, swing trading के अंदर एक हफ्ता, दो हफ्ता, पूरा एक महीना।
positional trading के अंदर एक साल से पहले पहले के लिए आप उसे होल्ड करते हैं। और आखिरी जो था वो था लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग, जिसमें कि आप अनंत काल के लिए कि भाई मैं बाद में देखूंगा, अभी देखने वाला ही नहीं हूं। ठीक है, तो उम्मीद है शॉर्ट एंड स्वीट मैंने आपको जो बातें बताई वो शायद आपको कुछ तथ्यात्मक जानकारी देने में काम आई हूं। संभव है कि आज के इस सेशन से मैं ये तो नहीं कह रहा कि आप ट्रेडिंग में आज ही उतर जाएंगे, लेकिन हां थोड़ी नॉलेज अगर आपको इस बारे में मिलने लगेगी तो आपको चीजें जो मार्केट में चल रही हैं वो समझ में आने लगेंगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो अपने सभी साथियों के साथ इसे साझा करें। हमने ये पूरा कंटेंट आपके लिए बनाया है, इसे हम आपके साथ अभी हमारा ही Telegram Channel है बातें बाजार की, वहां पर प्रॉपर तरीके से साझा कर देंगे। धन्यवाद। अपना प्यार बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपने सभी साथियों के साथ जो आपको लगता है कि फाइनेंशियल लिटरेसी के इस मुहिम में हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, उन्हें ये अवश्य साझा करें। फिलहाल के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।